सो, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी से बात करने वाला हूं कि आप अपने YouTube channel के लिए tween craft app के थ्रू cartoon वीडियोस कैसे बना सकते हैं, क्योंकि इससे रिलेटेड आप में से काफ़ी सारे लोग के अक्सर मेरे पास सवाल आते हैं। सो आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को 2022 में जो tween craft app होता है उसको अपने मोबाइल फ़ोन में इंस्टॉल करके आप सभी लोगों को उसके द्वारा जो कार्टून वीडियोस हैं उसको बना करके दिखाऊंगा कि आप अपने YouTube channel के लिए किस तरह से प्रोफेशनल cartoon video बना सकते हैं, बाद में जिनको आप अपने YouTube channel पर भी अपलोड कर सकते हैं और, और आप इन कार्टून वीडियोस को अपने YouTube channel पर मल्टीपर्पज़ कामों के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। सो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले आप सभी लोगों को अपने मोबाइल फ़ोन में tween craft app को जो है वो यहाँ पर इंस्टॉल कर लेना है। ईजिली आपको ये जो ऐप है वो प्ले स्टोर पर अवेलेबल हो जाएगी। उसके बाद आपको सिंपली यहाँ पे लैंग्वेज जो है वो हिंदी को सिलेक्ट कर लेना है या जिस भी लैंग्वेज में आप कंफर्टेबल हो। उसके बाद आप देख सकते हैं आपको सेंटर में ही एक ऑप्शन मिल जाएगा वीडियो बनाएगा करके। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं आपके सामने इस तरह का एक विंडो जो है वो ओपन हो जाता है। यहाँ पर आपको काफ़ी सारे कैरेक्टर देखने को मिल जाते हैं, इनमें से कोई भी आप कैरेक्टर सिलेक्ट कर सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए मैं यहाँ पर टॉम को सिलेक्ट करके अगला कर देता हूँ। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर इस वाली विंडो में आने के बाद आपको कुछ चीज़ें समझना सबसे पहले तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, जिसके बाद ही आप इसमें वीडियो तैयार कर पाएंगे। तो सबसे पहले अगर आप अपने लेफ्ट साइड में देखो तो आपको यहाँ पर आइटम करके एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, जिसमें आपको तरह तरह के जो कैरेक्टर हैं वो आपको देखने को मिल जाएंगे। और दोस्तों इस ऐप की सबसे खास बात है कि इसमें आपको काफ़ी सारी चीज़ें जो है वो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल रही हैं। आपको केवल उन्हें डाउनलोड करना है और इस्तेमाल करना है। ज़्यादा चीज़ों के लिए आपको यहाँ पर पैसे चार्ज नहीं किए जाते हैं। तो इनमें से कोई भी कैरेक्टर यदि आप सिलेक्ट करना चाहते हैं अपनी यूट्यूब वीडियो के लिए, आप उन्हें इस्तेमाल कर सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए मैं यहाँ पर यहाँ से एक ये वाला कैरेक्टर जो है वो ले लेता हूँ। सेकंड चीज़ जो आपको समझना है वो यहाँ पर नीचे आपको वापस से लेफ्ट साइड में एक और चीज़ देखने को मिल जाएगी, पृष्ठभूमि। बेसिकली आप इसे इंग्लिश में बैकग्राउंड समझ सकते हैं। बैकग्राउंड पे क्लिक करते ही आपको अगेन यहाँ पर काफ़ी सारे अलग अलग टाइप के बैकग्राउंड देखने को मिल जाएंगे। तो आप अपनी यूट्यूब वीडियो के लिए पर्टिकुलर किसी भी टाइप का बैकग्राउंड यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए मैं यहाँ पर एक ये वाला बैकग्राउंड जो है वो यहाँ से सिलेक्ट कर लेता हूँ। इसके अलावा दोस्तों हमारी जो यहाँ पर थर्ड चीज़ है वो है रंगमंच की सामग्री। बेसिकली आप अपने जो भी आपने बैकग्राउंड लिया है वहाँ पर यदि आप कोई अलग से कोई आइटम दिखाना चाहते हैं या कोई चीज़ें दिखाना चाहते हैं अपनी cartoon video में, तो आप उसे यहाँ से जो है वो सिलेक्ट कर सकते हैं। ये भी सभी की सभी फ्री ऑफ कॉस्ट है। जो भी चीज़ आप यहाँ पर शो करना चाहते हैं आप उसे डाउनलोड कर सकते हैं या सिलेक्ट कर सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए मैं यहाँ पर गन्स ले लेता हूँ। अब ये गन्स आप देख सकते हैं यहाँ पर ईजिली ये जो गन है वो यहाँ पर ऐसे आ चुकी है। इसके बाद दोस्तों जो हमारा लास्ट ऑप्शन है यहाँ पर वो है फोटो GIF का। तो यहाँ पर अगर आप अपनी गैलरी के साथ कोई फोटो वगैरह इसमें ऐड करना चाहते हैं या कोई गिफ्ट वगैरह ऐड करना, जिप फाइल वगैरह एडिट करना चाहते हैं तो वो आप यहाँ से कर सकते हैं। लेकिन इसके लिए या तो आपको एड्स देखनी पड़ेगी या तो आपको डायरेक्टली चार्ज देना पड़ेगा। लेकिन अगर आप इसका इस्तेमाल नहीं भी करते हैं उसके बावजूद भी आप अपना YouTube video बड़े ही आराम से तैयार कर सकते हैं। तो हम यदि इसे स्किप कर भी देते हैं तो भी हमारा काम चल जाएगा। तो ये हो गया बेसिक चीज़ें। अब बात करते हैं कि आप यहाँ पर वीडियो बना कैसे सकते हैं। तो देखिए आपने सारी चीज़ें सीख ली, कहाँ से कैरेक्टर ऐड करना है, कहाँ से बैकग्राउंड लेना है, कहाँ से क्या सारी चीज़ें लेनी है।
अब यहाँ पर आपको ध्यान देना है, राइट साइड में आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है अगला फ्रेम। तो बेसिकली यहाँ पर आपको जो कुछ भी मॉडिफिकेशन करना है, हर एक नए मॉडिफिकेशन के लिए आपको एक नया फ्रेम ऐड करना पड़ेगा। बेसिकली जैसे ये वाला जो फ्रेम है, मान लीजिए इस फ्रेम में हम इसे यहाँ पर एडजस्ट कर देते हैं, इसको यहाँ पर एडजस्ट कर देते हैं। ये जो गन है इसे हम नॉर्मली ऐसे ज़मीन में डाल देते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों दोनों ही कैरेक्टर में आपको एक वॉइस रिकॉर्डिंग ऑप्शन देखने को मिल जाता है। बेसिकली इसका इस्तेमाल ये है कि आप पर्टिकुलर जो यहाँ पर कैरेक्टर है, हर एक कैरेक्टर में अपनी वॉइस के थ्रू उनमें जो है वो वॉइस ऐड कर सकते हैं। उदाहरण के लिए मैं यहाँ पर जो लेफ्ट वाला कैरेक्टर है उसमें कोई एक वॉइस ऐड करके आपको बताता हूँ। हेलो, कैसे हो आप? उसके बाद सिंपली हमें उसे बंद कर देना है। अब यहाँ पर याद रखिए, एक फ्रेम में अगर हम चाहते हैं कि केवल ये बस बोले तो हमको इसके बाद यहाँ पर राइट साइड में नीचे जो अगला फ्रेम लिखा हुआ है उस पर क्लिक कर देना है और उसके बाद जो दूसरा कैरेक्टर है हमें उसमें वॉइस ऐड करनी है। तो इससे एक फ्रेम में केवल ये बोलेगा और दूसरे फ्रेम में हमारा दूसरा कैरेक्टर बोलेगा। तो ये जो इफेक्ट है वो काफ़ी अच्छा देखने को मिलेगा। अगर आप एक ही फ्रेम में दोनों में वॉइस ऐड कर देते हैं तो ये दोनों एक साथ बोलने लगेंगे, जो कि बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा। तो नेक्स्ट फ्रेम में हमें इसमें रिकॉर्ड करना है। हाँ मैं बहुत अच्छा हूँ, तुम क्या कर रहे हो? उसके बाद सिंपली वहीं पर क्लिक करके हमें उस वॉइस को बंद कर देना है। अब यहाँ पर जब आप इस वीडियो को प्ले करेंगे तो यहाँ पर आपको टोटली दो फ्रेम दिखाई देंगे। एक फ्रेम पहला जो उसने बोला, दूसरा फ्रेम जो इसने बोला। इसी तरह यदि आप इसमें और भी कुछ चीज़ें ऐड करना चाहते हैं या इनसे आप और कुछ भी बुलवाना चाहते हैं, पूरी एक स्टोरी क्रिएट करना चाहते हैं, तो उसके लिए आप यहाँ पर अगला फ्रेम पर क्लिक करके एक और नया फ्रेम ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर आप एक और चीज़ का ध्यान रखें कि आप हर एक नए फ्रेम के साथ ये जो कैरेक्टर हैं इनको यहाँ से जो है वो हटा सकते हैं। कैरेक्टर हटाने के लिए सिंपली आपको कैरेक्टर पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर कैरेक्टर में आप अलग-अलग तरह के यहाँ पर काफ़ी सारे जो इमोशंस हैं वो भी यहाँ पर देख सकते हैं कि आप इन्हें जो है वो यहाँ से सेट कर सकते हैं। इसके अलावा आप इनका जो साइज वगैरह है या फिर इनका जो पोजीशन वगैरह है वो भी आप यहाँ से जो है वो इसे चेंज कर सकते हैं। ये सारी चीज़ें आपको कैरेक्टर पर क्लिक करके ही मिल जाएगी। उसके अलावा आप इसकी आवाज़ वगैरह में यदि कोई चेंजेस करना चाहते हैं, वॉइस पिच वगैरह चेंज करना चाहते हैं, वो सारी चीज़ें भी आप यहाँ से जो है वो एडजस्ट कर सकते हैं। इसके अलावा लास्ट में यदि आप इस कैरेक्टर को यहाँ से हटाना चाहते हैं, दूसरा कैरेक्टर ऐड करना चाहते हैं, तो राइट साइड में नीचे की तरफ आपको एक डिलीट का बटन देखने को मिल जाएगा। जैसे ही आप उस पर क्लिक करते हैं यहाँ पर आपसे पूछा जाएगा और जैसे ही आप हटाएं पर क्लिक करते हैं आपका जो कैरेक्टर है वो डिलीट हो जाएगा। लेकिन ध्यान रखें आपका कैरेक्टर केवल उसी फ्रेम में डिलीट होगा जिस फ्रेम को आपने पर्टिकुलर सेट कर रखा है, सभी फ्रेम से वो कैरेक्टर डिलीट नहीं होगा। तो ये एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन है कि यदि हम किसी फ्रेम में अलग अलग कैरेक्टर को रखना चाहते हैं तो इसकी मदद से आसानी से रख सकते हैं। उसके अलावा दोस्तों इसी तरह से आप फ्रेम को बढ़ाते जाएं और अलग-अलग चीज़ें जैसे कि बैकग्राउंड वगैरह, कैरेक्टर वगैरह आप यहाँ पर जो है वो सिलेक्ट करके इसमें ऐड कर सकते हैं और एक अच्छा खासा वीडियो तैयार कर सकते हैं। उसके बाद लास्ट में आपको राइट साइड में ऊपर की तरफ एक्सपोर्ट करे का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। जैसे ही आप उस पर क्लिक करेंगे आपने जो भी वीडियो बनाया है वो यहाँ पर एक्सपोर्ट हो जाएगा। उससे पहले आपको इसमें गूगल या फिर फेसबुक के साथ साइन इन करना होगा। सो I hope दोस्तों इस वीडियो की मदद से आप अपने यूट्यूब चैनल के लिए tween craft app की मदद से cartoon video बना पाएंगे। सो वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो एक लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर दीजिए। सो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.